सब्सक्राइब कीजिए देसी इंडियन फ़ूड को and press the bell icon. Friends, आज हम बनाएँगे आलू और हरे मटर की सलोनी। तो उसके लिए यहाँ पे हमने ले लिया है डेढ़ किलो आलू। यह हमने नया आलू लिया है और इसे हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और यहाँ पे हमने लिया है आधा किलो हरा मटर, इसका छिलका जो है हमने निकाल लिया है। और यहाँ पे हमने लिया है हरा धनिया और यहाँ पे हमने लिया है लहसुन का पत्ता और चार हरी मिर्चें। आलू को बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक कुकर और इसमें हमने डाला है एक गिलास पानी और अभी सारे आलू हम इसमें डाल देंगे। ढक्कन लगा देंगे और तीन विसल आने तक इसे हम बॉईल कर लेंगे। विसल आ चुके हैं और हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर लिया है। विसल आ चुके हैं और अभी हम ढक्कन हटा लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। आलू को जो है ठंडा कर लेना है। देख सकते हो कि आलू ठंडा हो चुका है तो इसका छिलका जो है हमें निकाल लेना है। इस तरह हमें सारे छिलके जो है वो निकाल लेने हैं। देख सकते हो कि आलू को हमने अच्छी तरह से छील लिया है। तो अभी इसे हम बारीक कट कर लेंगे। इसी तरह हमें सारे आलू जो है वो कट कर लेने हैं। देख सकते हो कि सारे आलू जो हैं वो हमने पीसेस में कट कर लिए हैं। ले लिया है एक मिक्सिंग जार और अभी इसमें हम डालेंगे धनिया, मिर्ची और लहसुन। देख सकते हो कि सलोनी के लिए हमने जो है मसाला मिक्सी में ग्राइंड करके तैयार कर लिया है। ले लिया है एक कढ़ाई और अभी इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल हमने लगभग चार चम्मच ले लिया है। गर्म हो चुका है तो इसमें हम डालेंगे मेथी, मंगरेल, सौंफ और जीरा। चटक चुका है तो इसमें हम डालेंगे मसाला जो हमने मिक्सी में ग्राइंड करके रखा है। इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। डालेंगे पानी। पानी हमने लगभग आधा गिलास डाला है और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। और अभी इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। इसे मिक्स कर लेंगे। और अभी इसमें हम डालेंगे हरा मटर। और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। पाँच मिनट के लिए इसे हम ढककर स्लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और अभी हम ढक्कन हटा लेंगे और इसे हमें जो है एक बार चला लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मटर जो है वो अच्छी तरह से पक चुका है। डालेंगे बॉईल किया हुआ आलू जो हमने कट करके रखा है। बारीक कट किया हुआ धनिया, किया हुआ लहसुन के पत्ते। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि जो सारे मसाले हैं वो आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है तो अभी हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसे हमें एक प्लेट में सर्व कर लेना है।
यहाँ पे आप देख सकते हो कि आलू और हरे मटर की जो सलोनी है वो बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए।